आज के इस वीडियो में बात करते हैं मेटाबॉलिक डिसऑर्डर वाली जो डिजीज़ उत्पन्न हो जाती हैं उससे कैसे बचा जाए और कौन से उपाय किए जाए, क्योंकि आज की डेट में मेटाबॉलिक डिसऑर्डर काफ़ी लोगों में देखा जा रहा है और कॉमन समस्या है। तो स्टार्ट करते हैं, आप वीडियो अंत तक देखिए, पूरी बात आपको ज़रूर ठीक से समझ में आएगी। तो अधिकांश बीमारियां लाइफ स्टाइल में गड़बड़ी के कारण उत्पन्न होती हैं, जिसके लिए हम खुद ही जिम्मेदार हैं। यानी अधिकांश बीमारियों के लिए गड़बड़ी क्या है? लाइफ स्टाइल की, और वो हम खुद ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं उसके लिए। तो इनसे बचा जा सकता है। बचने के लिए कौन से उपाय किए जाएं लास्ट में है, थोड़ी सी बात और समझते हैं। तो देखिए, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ से ही एक बटे चार दिन लगाती है, यानी तीन सौ पैंसठ से ही एक बटे चार दिन में पृथ्वी ना इस सूर्य के सन के चारों तरफ ऐसे घूम जाती है। तो ऐसा कभी नहीं होता है कि वो तीन सौ पैंसठ सही एक बटे आठ दिन लगा दे या फिर तीन सौ पैंसठ सही दो बटे सात दिन लगा दे, ऐसा नहीं होता। अगर ये रेगुलर है ना, यानी पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ तीन सौ पैंसठ दिन में चक्कर लगाती है। अब बच्चा पैदा होने का समय लगभग नौ महीने है ना। अब हृदय की धड़कन एक मिनट में कितनी बार? बहत्तर बार। और एक मिनट में हम लोग कितनी बार सांस लेते हैं? अट्ठारह बार। अगर ये सब नियत है ना, सांस लेना नियत है, डब्ल्यू बी सी आर बी सी की लाइफ नियत है ना, इवन आँख कितनी बार ब्लिंक होगी पूरे जीवन में ये भी नियत है ना, डीएनए आरएनए का जो बेस कॉन्फ़िगरेशन है वो सब नियत है, आदमी के शरीर में बोन की संख्या नियत है। तो अगर सब कुछ नियत है, निश्चित है ना, अगर सब कुछ नियत है, निश्चित है, तो हम क्यों अपने आप को अनियमित करते हैं? यानी अगर सब कुछ नियत है तो हम अपने आप को क्यों अनियमित करते हैं ना। और जितनी अनियमितता क्रिएट करेंगे आप बॉडी के ऊपर, यानी बॉडी को क्या बनाएंगे? अनियमित ना। बॉडी को जितना अनियमित बनाएंगे उतना बीमार होंगे आप।
यानी कितना बीमार होंगे वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आप बॉडी को कितना अनियमित बनाएंगे। तो अनियमितता न क्रिएट करें ना। अनियमित दिनचर्या के कारण मेटाबॉलिक डिसऑर्डर उत्पन्न होती हैं। अनियमित दिनचर्या की वजह से मेटाबॉलिक डिसऑर्डर उत्पन्न होती हैं और जिनको आप डायबिटीज़ बोलते हैं, thyroid बोलते हैं, बीपी बोलते हैं, हाइपरटेंशन बोलते हैं, ट्राइग्लिसराइड्स बोलते हैं, कोलेस्ट्रॉल, इन सब के लिए क्या कोई बैक्टीरिया जिम्मेदार है कि वायरस जिम्मेदार है? ये सब जिम्मेदार नहीं है। कौन जिम्मेदार है? हम खुद ही जिम्मेदार हैं ना। तो इन सब बीमारियों से बचा जा सकता है। इन सब बीमारियों या इन्हीं जैसे और बीमारियों से बचा जा सकता है। दिक्कत क्या है कि जब उम्र कम होती है तो शरीर के अंदर पावर ज़्यादा होती है तो कोई दिक्कत नहीं होती है। दिक्कत तब होगी जब आपकी उम्र तीस प्लस होगी। जब तीस प्लस से आप जब ज़्यादा जाएंगे तो ये सब बीमारियां उत्पन्न होने लगती हैं, या यूँ कह लें कि जो अनियमित दिनचर्या है उसका रिजल्ट आने लगता है ना। तो क्या करें? आपको करना कुछ विशेष नहीं है। सोने जगने का समय निर्धारित कर लीजिए कि आप दस बजे सोते हैं तो दस बजे ही सो जाइए, बारह बजे सोते हैं तो बारह बजे सो जाइए, तीन बजे सोते हैं तो तीन बजे सो जाइए, चाहे जब आपकी बॉडी अपने लिए नियत है ना। तो सोने जगने का समय निर्धारित रखें, खाना खाने का समय भी नियमित रखें। अगर आप दस बजे खाना खाते हैं तो दस बजे खा लें, बारह बजे खाते हैं तो बारह बजे ही खा लें। तो होगा क्या कि उस टाइम पर आपके अपने निर्धारित किए टाइम पर आपकी बॉडी ज़्यादा एक्टिव होगी, और बॉडी जब ज़्यादा एक्टिव होगी तो कम एफर्ट्स लगाना पड़ेगा, और जब कम एफर्ट्स लगाना पड़ेगा तो अच्छे से होगा ना। तो सोने जगने का समय निर्धारित रख लें ना, खाना खाने का समय भी नियत रखें और मौसमी फल का सेवन करें, जो उस मौसम में मिल रहे हैं उसी फल का सेवन अधिक करें ना। और खाने में सलाद व हरी सब्जियों का सेवन ज़रूर करें ना। और फास्ट फूड्स से बचें, फास्ट फूड्स न लें, क्योंकि नाम तो इसका फास्ट फूड है लेकिन लाइफ को क्या कर देता है, स्लो कर देता है। तो फास्ट फूड से बचें और सुबह हल्का व्यायाम करें और अच्छी किताबें पढ़ें। सुबह हल्का व्यायाम करने की ज़रूरत होती है, खूब विगरस एक्सरसाइज नहीं करना है, खूब कठिन में व्यायाम नहीं करना है। आप सुबह हल्का व्यायाम करिए और दिन भर एक्टिव रहिए। कुछ लोग करते क्या हैं कि सुबह व्यायाम कर लिया तो अब सोचें कि अब मेरा काम हो गया, दिन भर पैसे बैठे रहते हैं एक जगह, इवन फैन को स्विच ऑन ऑफ भी नहीं करते हैं। तो ऐसा ना करें, सुबह हल्का व्यायाम करें और पूरे दिन में भी एक्टिव रहें। तो ऐसी लाइफ स्टाइल से आपकी जो बीमार होने की जो संभावना है वो क्या हो जाएगी, अपने आप कम हो जाएगी ना। तो आप इन सब लाइफ स्टाइल के जो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर उनसे आप खुद ही बच सकते हैं ना। तो इस तरह से आप इन सब बातों का ध्यान रखें और इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो बीमार होने की संभावना क्या होगी, कम होगी। कंसल्टेंट के लिए मेरा मोबाइल नंबर है ये nine four seven three nine two two nine two three. अगर आपको इस वीडियो में या फिर और इस चैनल पर जितने भी वीडियो हैं उसके बारे में कुछ कहना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर इस मोबाइल नंबर पर कॉल करके और जानकारी ले सकते हैं। और इस मोबाइल नंबर पर कॉल करें शाम को सात बजे से लेकर के आठ बजे के बीच आप कर सकते हैं, तो अच्छे से बात हो जाएगी और आपकी।